सो वेल, और आने वाले दिन में भाई जिस चीज का आपका इंतजार था उसकी फाइनली परीक्षाएं होने वाली हैं। मतलब कि ये है कि भाई आपकी जो ruk jana nahi yojna की जो परीक्षाएं होने वाली थी वो आने वाले दिन में होने वाली है कल की डेट में, ठीक है। तो यहाँ पे कई स्टूडेंट को तो शायद अभी तक जो वीडियो को देखते आ रहे हैं मेरे हमेशा, तो उन्हें तो पता ही होगा कि मैंने डॉक्यूमेंट वगैरह को लेकर आपको बहुत चीजें बताई थी। उसमें से भी कई स्टूडेंट ऐसे थे जिनको अभी भी कंफ्यूजन थी कि यार हमको जो एग्जाम centre दिया गया है उन एग्जाम centre में कौन से कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना चाहिए। क्योंकि मैं बता दूं आपको, अगर आप भाई कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट भी होते हैं अगर वो सेंटर्स पे लेके नहीं जाते हो तो आपका वेरिफिकेशन में दिक्कत होती है और जिससे आपको परीक्षाओं से रोका जा सकता है। तो भाई आज के दिन ही आप लोगों को अच्छे से ये तैयारी कर लेना है, क्योंकि जैसे ही आपके एग्जाम centre में जाएंगे, और अभी तक के भाई अगर आपने नियर बाय अपना सेंटर वगैरह नहीं देखा है तो कहां पे वो सेंटर आपको दिया गया है वहां पे उसको एक बार विजिट कर लो अगर तुम्हारे किनारे में है। और अगर भाई दूर है तो अभी से तुम्हारे कोई रिश्तेदार वगैरह रहते होंगे जिले में जो पड़ता है आपका सेंटर, तो वहां पे जाके अभी से चले जाओ, क्योंकि कल के दिन भाई आपको टाइम नहीं मिलेगा जैसे ही परीक्षाएं स्टार्ट आपकी होने वाली होंगी कि आप अगर दूर रहते हो तो आपको जाने आने में भाई दिक्कत हो सकती है। तो अभी अगर तुम कंफर्टेबल हो तो जाके वहां पे एक दिन पहले ही जाके अगर रह सकते हो तो बिल्कुल रहो, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट को लेकर कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको सेंटर में लेके जाना पड़ता है। तो देखो जो बोर्ड एग्जाम्स होते हैं उन बोर्ड एग्जाम्स में भाई आप सिंपली अपना एडमिट कार्ड भी लेके जाते हो तो कोई इशू नहीं आता है। बट यहाँ पे ruk jana nahi yojna में ऐसा नहीं है। आपको ruk jana nahi yojna की जो परीक्षाएं देनी रहती हैं उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट तो वो है आपका एडमिट कार्ड, जो प्रवेश पत्र ruk jana nahi yojna वाला, वो तो लेके ही जाना है। साथ में आपको ओरिजिनल आपका आधार कार्ड लेके जाना पड़ेगा। भाई कोई भी फर्स्ट कॉपी या फिर कॉपी वगैरह नहीं चलती है वहां पे, आपको ओरिजिनल लेके जाना पड़ेगा। वो सेंटर में आपका एक बार चेक करेंगे, सेंटर से जब आप वापस आओगे तो वो आधार कार्ड आपको रिटर्न कर दिया जाएगा, बट वो वेरिफिकेशन के लिए आपको लेके जाना पड़ेगा। सेकेंड चीज जो मोस्ट इंपोर्टेंट है, अब तक आपने अगर नहीं निकाला हो तो उसकी फोटोकॉपी जरूर निकाल लो। अभी तक फोटोकॉपी मिलेगी, ओरिजिनल तो मिलना मुश्किल है। अगर ओरिजिनल तुम्हारे स्कूलों में मिल गई होगी तो भाई तुम लेके चल जाओ। अपनी जो फेल वाली मार्कशीट है, जिस भी क्लास में आप अभी एग्जाम्स दिए थे, बोर्ड एग्जाम्स में फेल हो गए हो, तो वो आपको मार्कशीट लेके जाना है। ये कंपलसरी आपका डॉक्यूमेंट है, ये डॉक्यूमेंट भी आपको वहां पे वेरिफिकेशन के लिए मांगा जाएगा, ठीक है। अब कई स्टूडेंट का कंफ्यूजन आती है कि हम भाई ड्रेस पहन के जाएं या फिर हम जो घर पे कपड़े वगैरह पहनते हैं वही जाके दे दें क्या। तो देखो एक तो ऐसा है कि आप देने के लिए तो दोनों ऑप्शंस में दे सकते हो कि आप यहाँ पे अपना जो है स्कूल ड्रेस में भी दे सकते हो, विदाउट आपका स्कूल ड्रेस जो यूनिफॉर्म है वो अगर नहीं भी है, अगर आप घर के कपड़े में भी जा रहे हो तो दे सकते हो। बट अगर भाई मैं तो यही सलाह दूंगा कि कुछ स्कूलों में ये चीजें अलाउ नहीं की जाती हैं, कुछ स्कूलों में वो अलाउ कर लेते हैं। कई लोग भाई थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है कि किसी और बच्चे के बदले में एग्जाम्स वगैरह देने तो नहीं आए हैं, तो वो उस चीज़ के लिए आपका इतना वेरिफिकेशन चेक वगैरह भी करते हैं। तो हो सकता है तो आप यार स्कूल की ड्रेस में जाओ, यहाँ पे ना एक कंफर्ट आपको हो जाएगा और इजीली आपको उतनी ज़्यादा दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। तो आप अगर स्कूल यूनिफॉर्म में जाओगे तो और भी बेस्ट है। और एक चीज़ ये भी होती है ना कि अगर आप स्कूल यूनिफॉर्म में जाते हो तो भाई आपका माइंड भी जो होता है ना <clears throat> वो भी एक थोड़ा सा स्टूडेंट टाइप का फील करता है, वो भी ऐसा लगता है कि नहीं हम एग्जाम सेंटर में बैठे हैं, तो यार तुम जा सकते हो। ऐसे ऑप्शंस में दोनों हैं आपके पास में, बट मेरे तरफ से अगर देखोगे तो भाई तुम ना अपना यूनिफॉर्म में ही जाओ तो तुम्हारे लिए बेस्ट होगा स्कूल का। दिक्कतें तुम्हें बहुत कम देखने को मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पे ट्रैवल वगैरह में भी अगर आप वो पहन के जाते हो अपना यूनिफॉर्म वगैरह, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा भाई रिलैक्स मिल जाता है, थोड़ा आप बताते हो प्रॉब्लम, तो अगर कभी ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि आपको दिक्कत जा रही है या फिर टाइम हो गया है आपका, आप पहुंच नहीं पा रहे हो, तो इन कंडीशन में स्कूल यूनिफॉर्म में भाई बहुत हेल्प हो जाती है आपकी। कोई भी आपकी हेल्प करने के लिए आसानी से सामने आ जाता है कि इसका एग्जाम पेपर वगैरह है। तो तुम भाई बाहर के सेंटरों में जा रहे हो, अपना होम टाउन वाले सेंटर में नहीं जा रहे हो, तुमको जिले में जाना पड़ रहा है। अब तुम्हारा जिले में ही घर है तो बात अलग है, लेकिन तुम एक बाहर जा रहे हो, ठीक है, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स तुम्हें आ सकती है, तो उसके लिए थोड़ा तुम स्कूल यूनिफॉर्म का सहारा ले सकते हो। बाकी तुम्हारे पास ऑप्शन दोनों है, अब तुम्हें चूज करना है कि भाई तुम्हें हीरो बन के जाना है स्टूडेंट, तो तुम्हारे ऊपर है, ठीक है। और भी कोई तुम्हारी दिक्कत है परीक्षाओं से पहले तो मैं यार कमेंट बॉक्स में लगातार तुम लोगों के चेक करते रह रहा हूं, तुम मुझे कमेंट कर सकते हो। मैं तो कोशिश करूंगा कि शाम के पहले अगर मैं देख लूँ तो तुम्हें वीडियो बना के उसका सॉल्यूशन दे दूं। एंड अगर कोई दिक्कत जा रही है तो भाई मैं पर्सनली भी तुम्हें वहां पे कमेंट का रिप्लाई देके बता दूंगा कि क्या क्या करना है। तो सभी को बेस्ट ऑफ लक, आपके एग्जाम्स अच्छे जाएं मेरे तरफ से तो भाई यही दुआ है, कामना है, जो भी आप समझो। और एग्जाम सेंटर से आने के बाद में आपके पेपर कैसे गए भाई कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही था, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।